फेक वीडियो रिलीज कर और इस खबरों में उबाल लाके उन्होंने बिहार में तो नीतीश कुमार और तेजस्वी यादव के लिए स्थिति विकट कर दी थी। तमिलनाडु का ये जो तीर है ये नाकाम साबित हुआ और ये उल्टा BJP को ही डैमेज कर गया। नमस्कार, स्वागत है आपका Hind Voice में। लेकर आया हूं आपका अपना कार्यक्रम Ashok Wankhede बोलता है। Ashok Wankhede बोलता है तो फिर Ashok Wankhede तोलता है और इस बार तुलेगी भारतीय जनता पार्टी। राजनीति में मतभेद होते हैं, राजनीति में पार्टी का जो एजेंडा होता है, घोषणा पत्र होते हैं, उस पर चुनाव लड़े जाते हैं। लेकिन 2014 से लेके हमने राजनीति में इतनी गंदगी देखी है, एजेंसी को यूज, दूसरे की पार्टी तोड़ना। लेकिन जो सबसे घटिया काम जो हुआ है, जो पिछले सप्ताह और जो अभी भी चल रहा है, वो है झूठी खबरें परोसना, और जिसमें दो अलग-अलग विचारधारा के लोग हो या दो अलग प्रांत के लोग हो, उनके खिलाफ नफरत पैदा करना। ये बात मैं इसलिए कह रहा हूं कि जो एक बहुत बड़ी दिल दहलाने वाली खबर थी कि तमिलनाडु के यहां, तमिलनाडु में जो प्रवासी मजदूर है, मतलब जो मजदूर भाई बिहार, यूपी, उड़ीसा, हिमाचल, उत्तराखंड, मध्य प्रदेश से तमिलनाडु में काम करने के लिए जाता है, जिसके भरोसे तमिलनाडु की अपनी इकोनॉमी ग्रो कर रही है, उनको लोकल तमिल लोगों ने बुरी तरह से पीटा। एक वीडियो वायरल हुआ, बताया जाता है कि वो वीडियो जो है तिरुप-, तिरुपुर का है, और बाद में बिहार की सरकार सजग हुई, क्योंकि कहीं भी बिहारी यदि मार खाएगा तो बिहार का जो सत्ताधीश, जो बिहार में सत्ता में है, कम से कम उनके लिए नहीं, पूरे देश के लिए चिंता का विषय है। भारत में अलग-अलग राज्य है, लेकिन एक संविधान है। हमारा संविधान किसी भी राज्य में कहीं भी जाने के लिए रोकता नहीं, जब तक कोई ऐसा मामला स्ट्रेटेजिक हो या डिफेंस के स-, देश की सु-, सुरक्षा का मामला हो, जैसा कुछ राज्य है, नॉर्थ ईस्ट के कुछ राज्य है या जम्मू कश्मीर में पहले जाने के लिए तकलीफ होती थी क्योंकि वो देश के सुरक्षा के पॉइंट ऑफ व्यू था। लेकिन यूपी का आदमी महाराष्ट्र में जाए, महाराष्ट्र का आदमी गुजरात जाए, गुजरात का आदमी केरल जाए, केरल का आदमी, अ, तमिलनाडु में जाए, इस पे कोई रोक टोक नहीं थी। लेकिन सबसे पहले मुंबई में उत्तर भारतीयों को तकलीफ देना शुरू हो गई, क्योंकि तब मराठी अस्मिता की बात करने लगे। जब हिंदुत्व का चोगा पहना, पहन लिया उन पार्टियों ने, तो अब उन्हीं लोगों के लिए छठ पूजा भी वही लोग ऑर्गेनाइज करते हैं जो लोग पहले उनको भगाने की बात करते थे। तमिलनाडु में हिंदी भाषा को लेके बहुत इशू है। तमिलियन अपने तमिल भाषा पे नाज करते हैं और हिंदी ऊपर से थोपनी नहीं चाहिए, ये इनके लिए वो आज से नहीं, जब देश आज़ाद हुआ तब से लेके वो हिंदी की लड़ाई चल रही है। लेकिन हिंदी फिल्में भी वहाँ रिलीज होती है, हिंदी की फिल्मों के रीमेक होते हैं। तमिलनाडु के, दक्षिण भारत के, तमिलनाडु हो, आंध्र हो, केरल हो, यहाँ के एक्टर्स, यहाँ के कलाकार हिंदी फिल्मों में काम करते हैं, बड़े-बड़े डायरेक्टर्स वहाँ के हिंदी फिल्मों में आते हैं। एक समरसता की भावना है। लेकिन जब ये वीडियो मार्केट में आए और जब वहाँ के पुलिस ने इन्वेस्टिगेशन किया तो पाया तो ये तो टोटल फेक वीडियो है। और इस वीडियो को हवा देने वाले कौन? भारतीय जनता पार्टी के IT cell, क्योंकि उनके अध्यक्ष इसमें इन्वॉल्व है अन्नामलाई, के अन्नामलाई, और उनके खिलाफ अब साइबर क्राइम का एक केस भी दर्ज हो रहा है। तो अपने जवाब, अपने बचाव के जवाब में वो कहते हैं ट्वीट करके कि ये तो डीएमके वाले तो हमेशा ही उत्तर भारतीयों के खिलाफ बोलते हैं, इनके पुराने वक्तव्य उठा के देखिए। तो ऐसे तो वक्तव्य बाल ठाकरे के भी थे, राज ठाकरे के भी थे, आज ऐसे कैसे प्यारे हो गए bjp को? प्रश्न है कि क्या तमिलनाडु के मुख्यमंत्री स्टालिन के जन्मदिन पर जब स्टालिन, स्टालिन 70 के हुए तो एक महाविशाल रैली का आयोजन चेन्नई में हुआ। भूतो न भविष्यति ऐसी रैली हुई। उसमें कांग्रेस के अध्यक्ष मल्लिकार्जुन खड़गे गए, क्योंकि वो तो उनके सत्ता में पार्टनर है वहां पे, एआईए मतलब डीएमके के साथ, और bjp एआईएडीएमके के साथ है। उसके बाद वहां फारूक अब्दुल्ला दिखे, जम्मू कश्मीर के पूर्व मुख्यमंत्री, वहां उत्तर प्रदेश के पूर्व मुख्यमंत्री और समाजवादी पार्टी के सुप्रीमो अखिलेश दिखे, वहां बिहार के उप मुख्यमंत्री तेजस्वी दिखे। सारी विरोधी पार्टियां जो bjp के खिलाफ थी उनका जमघट यदि स्टालिन के मंच पे लगता है तो पेट में दर्द तो होगा। bjp को तमिलनाडु में खोने के लिए कुछ नहीं, ना कोई मतदाता है, ना कोई सीट है।
ए आई ए डी एम के के भरोसे है, वो जो दे तो भला, ना दे तो भला। लेकिन ये बवाल का वीडियो, फेक वीडियो रिलीज कर और इस खबरों में उबाल लाके उन्होंने बिहार में तो नीतीश कुमार और तेजस्वी यादव के लिए स्थिति विकट कर दी थी, क्योंकि मैसेज ये जा रहा था कि बिहार के उप मुख्यमंत्री तेजस्वी यादव जिस मंच पे स्टालिन के साथ मंच शेयर करते हैं, उसी स्टालिन के राज्य में बिहारियों को पीटा जाता है, उनको मारा जाता है, उनकी हत्याएं होती है, उनको भगाया जा रहा है। तो एंटी बिहारी जो छवि स्टालिन की बनाने का प्रयास किया, वो सीधा हमला बिहार के वर्तमान नेतृत्व पे था। तो BJP के लिए तमिलनाडु में खोने के लिए कुछ नहीं। कल तमिलनाडु की जनता सोच भी ले कि ये गलत खबर फैलाते हैं और इनका बहिष्कार करना चाहिए, तो भी बहिष्कार करने के लिए उनको होना भी तो चाहिए तमिलनाडु में। लेकिन बिहार में जीने मरने का सवाल है, क्योंकि जिस नीतीश बाबू के साथ उन्होंने सरकार बनाई थी, वो नीतीश बाबू इनको किनारे लग के फिर तेजस्वी के साथ चले गए। और जब तेजस्वी के जो पिछले चुनाव में इन्होंने किया था, तेजस्वी के साथ चुनाव लड़के नीतीश आए थे, इन्होंने नीतीश को हाईजैक किया था। इस बार नीतीश के साथ चुनाव मिलके आए, तेजस्वी ने उनको हाईजैक किया, हिसाब बराबर हुआ। लेकिन आने वाले लोकसभा में क्या सीटें बरकरार रहेगी? क्या तम-, बिहार में यदि तेजस्वी और नीतीश बाबू एक हो गए और दिल से ठीक ठाक लड़ लिए चुनाव, कांग्रेस भी उसमें साथ में है, जो भी वहाँ पे नहीं के बराबर शेयर है फिर भी, और बाकी पार्टियाँ साथ में हैं, ऐसे में क्या वहाँ BJP का सुपड़ा साफ होगा? BJP को तमिलनाडु में खोने के लिए कुछ नहीं, इसलिए उन्होंने शायद एक दांव चला, लेकिन उसको पाना था बिहार में, लेकिन यह दांव उल्टा पड़ गया। एक जगह तो झारखंड और बिहार के दो मजदूरों का झगड़ा था और बाकी जगह वीडियो कहाँ का, ऑडियो कहाँ का, सब झोल झाल जो करते रहते हैं वही सामने आया। बिहार के, मतलब तमिलनाडु के गवर्नर जो स्वयं बिहार से आते हैं, उन्होंने तक कहा कि ये गलत खबर है और ऐसा कुछ नहीं, क्योंकि तमिलनाडु में जो होटल इंडस्ट्री है, रियल एस्टेट इंडस्ट्री है, एमएसएमईज है, और उनका जो खासकर प्लम्बिंग, कारपेंट्री और इलेक्ट्रिशियंस जो है, सिक्योरिटी गार्ड्स जो है, ये सब परप्रांतीय हैं, बाहर से आते हैं। तो यदि परप्रांतियों के खिलाफ वह आक्रोश होता तो वहाँ का सिक्योरिटी सिस्टम गड़बड़ा जाएगा, वहाँ प्लम्बिंग, इलेक्ट्रिसिटी, उसके लिए लोग नहीं मिलेंगे, वहाँ रियल इस्टेट के काम ठप हो जाएंगे, होटल इंडस्ट्री ठप हो जाएगी, वहाँ एमएसएमईज ठप हो जाएगी। इसलिए कोई तमिलियन अपने पैर पे कुल्हाड़ी नहीं मारेगा। लेकिन हाँ, खबर तमिलनाडु की थी, निशाना बिहार का था। ये जो दो अलग-अलग राज्यों के रहवासियों के बीच जहर फैलाने का जो काम करते हैं, मुझे लगता है कि भारतीय संविधान के अनुसार भी वो बहुत बड़े दोषी हैं। इनके ऊपर राष्ट्रद्रोह के मुकदमे चलने चाहिए, चाहे फिर वो महाराष्ट्र के हो चाहे तमिलनाडु के हो। जो भी दो प्रांतों में लड़ाने की बात करते हैं उन पे ये मुकदमे चलने चाहिए। महाराष्ट्र और कर्नाटक का सीमा विवाद बहुत भयानक है, लेकिन उस विवाद में जब ट्रक वाले पीटे जाते हैं या साउथ इंडियन होटल पे हमले होते हैं तो ये वो लोग करवाते हैं जिनको दंगे करवाने में मज़ा आती है, जिनको दंगे में फ़ायदा मिलता है। राजनीतिक नहीं, वो तो लूटपाट वाले लोग हैं। तो कुल मिला के तमिलनाडु का ये जो तीर है ये नाकाम साबित हुआ और ये उल्टा bjp को ही डैमेज कर गया, बिहार में भी और जो नहीं के बराबर है तमिलनाडु वहाँ पर भी। तो राजनीति कितनी निचले स्तर पर जा रही है, इसलिए सभी को सावधान रहना होगा। इन फेक न्यूज़ और गोदी मीडिया से सावधान रहना होगा, सोशल मीडिया पे भी सावधान होना रहना होगा। हम Hind Voice पे लगातार प्रयास करते हैं कि जो सच्चाई है वो सामने लाए। यदि वाकई वहाँ पे उत्तर भारतीयों का उत्पीड़न होता है तो उसके लिए भी सबसे सामने आगे जाके हम अपना स्टैंड लेंगे, ये कंफर्म है। इसलिए आजकल आज भाजपा को तोड़ रहा था। होली की शुभकामनाएं। होली के दिन सिर्फ होली का दहन नहीं होगा, बेरोजगारी का, गरीबी का, सरकार में जो कहती है इक्यासी करोड़ लोग जो अनाज पे भीख पे जी रहे हैं, उनके उस दयनीय स्थिति का भी दहन होना चाहिए। और दहन होना चाहिए समाज में विस्मय फैलाने वाले, जहर फैलाने वाले विचारों का, तभी सही मायने में होली होगी। एक बार फिर से आपको होली की शुभकामनाएं। धन्यवाद। फिर आऊँगा किसी विषय के साथ, तब तक देखते रहिएगा Hind Voice.